जय जय माँ कामाख्या, जय जय माँ कामाख्या, जय जय तारा, जय जय तारा, राधे राधे। हम बात कर रहे हैं गुरु नक्षत्र परिवर्तन से मेष राशि से मीन लग्न वाले तक जातियों को क्या क्या लाभ और नुकसान होगा। अभी तक हम बता चुके हैं मेष से लेकर के, मेष लग्न से लेकर के कुंभ लग्न तक के हम बता चुके हैं। आज हम बात कर रहे हैं मीन लग्न और मीन राशि के लिए। आप ध्यान पूर्वक के से सुने और जो भी मैं उपाय बता रहा हूँ, अगर आप इस उपाय को आप कर लिए तो सोचिए छप्पर फाड़ के आपको लाभ मिलने वाला है। मीन लग्न वाले के लिए तो बहुत ही ज़बरदस्त योग है। हम विषय पे जाने से पहले आपको एक महत्वपूर्ण चीज़ बता देता हूँ, ताकि बहुत आदमी वीडियो देख लेते हैं, वीडियो देखते देखते लाइक करना, सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं, बेल आइकन को दबाना। तो प्लीज़ आप ऐसा ना करें, प्लीज़ आप चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए। अगर मेरे से कुछ वीडियो में त्रुटि हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, ताकि हम हम अपनी गलती को सुधारने का कोशिश करेंगे। समय ना ज़्यादा लेते हुए आप विषय पर चलते हैं। मीन राशि मीन लग्न वाले के लिए गुरु बृहस्पति जो नक्षत्र परिवर्तन किए हैं उससे क्या लाभ होगा। अभी आपके इनकम स्थान पे, जो वाणी स्थान पे है, कुटुंब स्थान पे गुरु राहु मिल करके, राहु जो है गुरु चंडाल योग का निर्माण कर रहे थे। जो बनते बनते काम बिगड़ जाते थे, जो आपके पक्ष में आदमी थे वही आदमी आपके विरोध में होते जा रहे थे। जो आपसे नज़र नहीं उठा के बात कर रहे थे वो आदमी आपसे नज़र उठा के बात करना लगा हो। आपकी गलतियों पे नज़र रखना, आपके क्रिटिसाइज पीठ पीठ पीछे आपके नुकसान आदि शिकायत करना, अब जो है इसमें राहत मिलेगा।
गुरु का पंचम दृष्टि जो रोग और शत्रु स्थान को देख रहे थे पंचम दृष्टि से, अब उसमें ये है आपके अगर सेहत खराब थे तो सेहत में सुधार होगा। आपके विरोधी जो है वो आपसे दोस्ती करेंगे। नलिहाल पक्ष जो आपके मातृ पक्ष से जो है वहाँ पे भी कुछ खुशखबरी होगा, वहाँ भी तरक्की होगा। उसके बाद अष्टम भाव को देख रहे हैं तो आपको गुप्त धन लाभ के योग भी बन रहे हैं, अचानक धन लाभ के योग भी बन रहे हैं। और नवम दृष्टि से दसम भाव को देख रहे थे, जो आपके कारोबार धीमी गति से चल रहे थे उसमें इजाफा होगा। पहले आप मेहनत ज़्यादा करते थे, इनकम उसमें कम होता था, बचत बहुत कम होता था, अब बचत होगा। अगर आपने कहीं पे भी इन्वेस्ट करके रखे थे तो उसमें भी इजाफा होगा। शेयर सट्टा लॉटरी से भी आपको लाभ मिलेगा। शेयर मार्केट में अगर इन्वेस्ट किए हैं तो उसमें भी आपको अच्छा लाभ होगा। उसके साथ आपके अंदर कुछ तंत्र की भी ज्ञान, या तो आप तंत्र विद्या में भी इंटरेस्ट रखेंगे, हो सकता है कुछ तांत्रिक गुरु के भी संपर्क में आप आ सकते हैं। कुल मिलाकर के मीन राशि मीन लग्न वाले के लिए बहुत ही अच्छा है। सिर्फ मैं गुरु जो नक्षत्र परिवर्तन किए हैं उससे क्या लाभ होगा वही सिर्फ मैं गुरु के बारे में बता रहा हूँ, बाकी ग्रहों के बारे में नहीं बता रहा हूँ। तो इस टाइम में एक ही चीज़ है, गुरु मंत्र आप जितना करेंगे जाप उतना अच्छा रहेगा। नहाने के बाल्टी में थोड़ा गंगा जल डाल के, हल्दी डाल करके, केवड़े का इत्र डाल करके नहाएंगे, स्नान कीजिए, उससे भी आपको अच्छा होगा। माता रानी के मंदिर में जाके दीपक जला दान करें।
और मंगलवार को हनुमान चले, मंगलवार को हनुमान मंदिर कम से कम जाया करें, तेल सिंदूर चढ़ाएं, इससे भी बहुत आपको अच्छा लाभ मिलेगा। बड़ों को इज्जत कीजिए, ब्राह्मणों को दान दे, जरूरतमंद को दान करें। छोटे बच्चे को स्कूल का टाइम चल रहा है तो उसको स्कूल के, अगर कोई गरीब आदमी का बच्चा है तो उसको ज़रूर आप फीस भर दें, बुक दे दें, पेन दे दें, यूनिफॉर्म खरीद के दे सकते हैं तो दे दीजिए। जो भी है एजुकेशन से जुड़ा हुआ उसको दे दीजिए, आपको बहुत लाभ मिलेगा, ज्ञान में वृद्धि होगा। इसी के साथ अपने वाणी को विराम देता हूँ। अगर आप कुंडली दिखाना चाहते हैं हमसे तो आप दिखा सकते हैं। कोई वास्तु विजिट करवाना चाहते हैं तो वास्तु विजिट भी करवा सकते हैं। और किसी भी समस्या से परेशान हैं तो संपर्क करें। और अगर तंत्र बाधा से आप पीड़ित हैं तो उसके लिए भी निदान कराना चाहते हैं तो आप करवा सकते हैं। इसी के साथ जय जय माँ कामाख्या, जय जय माँ कामाख्या, राधे राधे।